हरे कृष्णा, मैं atullya nimai dass एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं Unlock Numerology के इस नए वीडियो में। हमारी सीरीज चल रही है ज़ोडिएक साइंस की, आप जानते हैं। आज जिसका नंबर है वो है aquarius, kumbh rashi. पिछले वीडियो में हमने बात करी थी कैप्रिकॉन की। कैप्रिकॉन और aquarius में क्या समानता है, क्या कॉमन है पता है कि इन दोनों ही राशियों का स्वामी कौन है? शनिदेव जी। जी हाँ, इसका भी शनिदेव जी है। aquarius को kumbh rashi कहते हैं और 11 नंबर से डिनोट करते हैं astrology के अंदर। 11 नंबर कहीं भी अगर लिखा होगा कुंडली के अंदर तो समझ लीजिएगा कि उस पर्टिकुलर घर का जो ओनर है, जो स्वामी है, वो शनिदेव जी है। तो शनिदेव जी की चाल क्या है, उनकी वो खुद कहाँ बैठे हैं, उसके हिसाब से वो पर्टिकुलर घर आपको रिजल्ट देता है। अगेन, क्योंकि शनिदेव जी ओनर हैं तो मैंने आपको पिछली बार भी बताया था कि सात्विकता वो पसंद करते हैं, मेहनत का पसंद करते हैं लोगों को। अब बात उठती है कि इन लोगों का नेचर कैसा होता है। पहले तो आपको बता दूं कि 23 जनवरी से लेकर और 22 फरवरी के बीच में जिन भी लोगों का जन्म हुआ है वो aquarius कहलाते हैं। अब बात उठती है कि इन लोगों का नेचर कैसा होता है, किस तरीके की इनकी सोच होती है, तो वही हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। एंड तक देखिएगा, हमेशा की तरह छोटा सा वीडियो है, थोड़ा सा धैर्य रखिएगा। अगर अच्छा लगता है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, और अगर आप पहली बार आए हैं या फिर आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा चैनल को। राइट, तो शुरू करते हैं। numerology के अंदर शनिदेव जी को 8 नंबर से डिनोट किया जाता है। आप देखिएगा, जिन भी लोग, जो भी लोग बहुत बिजनेस में बहुत अच्छे होते हैं, बहुत अच्छे बड़े-बड़े बिजनेसमैन हैं, कहीं ना कहीं उनकी लाइफ में इस 8 नंबर का बहुत बड़ा सहयोग होता है, क्योंकि शनिदेव जी 8 नंबर जो है वो कहीं ना कहीं आपको बिजनेस माइंडेड बनाते हैं। तो चाहे आप कैप्रिकॉन हो, चाहे आप aquarius हो, ये दोनों ही ज़ोडिएक वाले बिजनेस माइंडेड होते हैं। इनका दिमाग बिजनेस में अच्छा चलता है। तो अगर आप किसी भी बिजनेस में जाते हैं तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी उस बिजनेस को आगे ले जाने में। बाकी तो आपकी किस्मत है कि आप कितना बेनिफिट उठा पाते हैं शनिदेव जी से। ऐसे लोग रिलीजियस बहुत होते हैं, देशभक्त होते हैं, बहुत ज़बरदस्त इनका देशभक्ति के प्रति, धर्म के प्रति सहयोग रहता है, एक अट्रैक्शन रहती है, एक सपोर्ट रहता है। ये चाहते हैं कि लोग भी धार्मिक बने, लोग भी देशभक्त बने और अपने देश की उन्नति में सहयोग करें। इस पर्टिकुलर ज़ोडिएक साइन वाले लोग जो होते हैं ना, वो थोड़ा टेक्नोलॉजी के अंदर भी, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में काफ़ी इन्वॉल्व रहते हैं। मॉडर्न गैजेट्स बनाना, इन्वेंशंस करना, मोस्टली अगर हम देखें, उठा के सर्वे अगर हम देखते हैं तो मोस्टली वो लोग aquarius होते हैं।
उनका दिमाग न्यू इन्वेंशंस में चलता है, ये टेक्निक वाली चीज़ों में चलता है। चाहे मोबाइल बनाना हो, चाहे कैमरा बनाना हो, चाहे कोई माइक बनाना हो, कुछ भी इस तरीके की जो चीज़ें होती है, रॉकेट्स हो गए, एरोप्लेन्स हो गए, मिसाइल्स हो गई, ये सारी चीज़ें, इन सब चीज़ों में इनका बहुत तेज़ दिमाग चलता है। ऐसे लोग मोस्टली फ्रीलांसिंग में ज़्यादा रहते हैं, जॉब वॉब इनके बस की बात नहीं है, या ये समझ लीजिए कि इनके इनको पसंद नहीं है, ये बाय चॉइस फ्रीलांसर है, बाय चांस नहीं। इस पर्टिकुलर जोडियक वाले मीडियम हाइट के होते हैं, बट इनकी पर्सनैलिटी बहुत अट्रैक्टिव बहुत अट्रैक्टिव होती है, फोर साइटेडनेस होती है, आगे की चीज़ों को देख लेते हैं, समझ लेते हैं, उसके हिसाब से अपनी प्लानिंग करते हैं। प्रोग्रेस लवर्स होते हैं, इन्हें पसंद होता है आगे से आगे बढ़ना। ये नहीं कि ठीक है यार इतना हो गया बस बहुत है जीवन में, बस ठीक है यार पच्चीस हज़ार रुपये आ रहे हैं, पचास हज़ार रुपये आ रहे हैं, नहीं, ये कोशिश करते हैं प्रोग्रेस होते, प्रोग्रेस करते चले जाएं लाइफ में। चाहे पैसा मैटर नहीं है, पर इनको क्या करता है, क्या, क्या दिल करता है कि मैं जो भी काम कर रहा हूं उसको और ज़्यादा से ज़्यादा और बड़ा बनाता जाऊं, और बड़ा बनाता जाऊं। ये सोच इनमें इनकलकेट होती है। अगर इनकी मैरिज लाइफ की बात करें तो हाँ, थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। जो लोग हैं aquarius और अगर वो वीडियो देख रहे हैं तो वो इस बात को समझ रहे होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। थोड़ी प्रॉब्लम रहती है, कुछ ना कुछ टसल चलता रहता है, बहुत पीसफुल नहीं होती, हर दूसरे तीसरे दिन कुछ ना कुछ पंगा चलता रहता है। तो इसका क्या है सॉल्यूशन, क्या है? ओम शम शनिश्चराय नमः। क्योंकि आप aquarius हैं, शनिदेव जी आपके लॉर्ड हैं, तो आप उनका सपोर्ट लीजिए, उनसे बेनिफिट उठाइए। उनका ये मंत्र मैं बता रहा हूँ, ओम शम शनिश्चराय नमः, इसका जाप करें कम से कम 108 बार दिन में, उनसे प्रार्थना करें, ठीक है। और मेहनती बनिए, एक्शन ओरिएंटेड बनिए, जितनी मेहनत करेंगे उतना ज़्यादा आपको फल मिलेगा। aquarius के साथ एक चीज़ और होती है, शादीशुदा ज़िंदगी में थोड़ी सी प्रॉब्लम तो रहती ही है, प्लस इनके जो बच्चे वाला जो एक फैक्टर है, मोस्टली एक बच्चा ही होता है इनके, बहुत कम ऐसे लोग देखे गए हैं जिनके एक से ज़्यादा होते हैं, तो ये भी एक फैक्टर है। दूसरी चीज़, इनका भाग्योदय कौन से एज में होता है? तो इनके भाग्योदय जो होता है वो कौन कौन सी एज है? आठ, सोलह, सत्रह, फिर उसके बाद सीधा तिरपन, साठ। सत्रह से लेकर तिरपन के बीच का जो थोड़ा सा गैप बड़ा है, इस टाइम पे मेहनत ज़्यादा होती है, रिजल्ट्स कम आते हैं। तो जैसा कि मैंने कैप्रिकॉन में बताया था कि पचास साल के बाद एक्चुअल रिजल्ट्स मिलने आते हैं, मिलना शुरू होते हैं, उसी तरीके से इसमें भी यही है कि थोड़ा सा लेट मिलता है। शनिदेव जी क्या स्लो है, थोड़े स्लो प्लैनेट है, स्लो मूव करते हैं। कहते हैं ना साढ़े सात ही, ढाई साल एक घर में रहते हैं, फिर अगले में जाते हैं, ढाई साल वहां बिताते हैं, फिर अगले साल, फिर अगले में जाते हैं। तो इस तरीके से साढ़े सात साल में तीन घर को वो कवर करते हैं सिर्फ।
तो थोड़े स्लो हैं, कोई बात नहीं, अपन को कौन सी जल्दी है। वो कहते हैं ना, जिनको जल्दी थी वो चले गए, तो जल्दी नहीं करना, आराम से जमा जमा के बेस बनाते हुए चलेंगे तो शनिदेव जी हमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स देंगे। वो कौन से ज़ोडिएक साइंस है जिनसे इनकी बनती नहीं है, तो वो कौन कौन से हैं? एरीज, लियो, कैंसर और स्कॉर्पियो। ये जो चार ज़ोडिएक साइंस है इनके साथ चाहे वो कैप्रिकॉन हो या फिर aquarius, इन दोनों की जो है मैच नहीं होती। ठीक है जी, बाकी सबके साथ ठीक है, नो इश्यूज। तो I hope आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। ठीक है जी, thank you so much for giving your time to watch this video. Thank you so much, God bless you all, all the best, Hare Krishna.